नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय हो खाटू वाले बाबा श्याम की। तो तुला राशि वालों, सावधान, दूध का दूध और पानी का पानी होकर रहेगा। दोस्त हो जाइए सावधान, क्योंकि आने वाले अगले 24 घंटे में आज के ऊपर घोर संकट आने वाला है। ये 24 घंटे का समय आपके लिए काफी कठिन हो सकता है। मुसीबतें दोस्तों आपको चारों ओर से तोड़ने की कोशिश करेगी, आपकी हिम्मत को तोड़ने की कोशिश करेगी, लेकिन जो व्यक्ति आज के इस वीडियो को देख लेगा उसे व्यक्ति का बड़ी से बड़ी मुसीबत भी कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। क्योंकि दोस्तों आने वाले अगले 24 घंटे में आपको तीन चीजों से मुंह मोड़ना पड़ सकता है। जी हां दोस्तों, वैसे तो समय आपके लिए काफी अच्छा है, लेकिन आपके कुछ चुनिंदा छुपे हुए दुश्मन आप पर पीठ पीछे बहुत बड़ा षड्यंत्र बनाएंगे और वह आपको बर्बाद करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन आज मित्रों मैं आपको तीन ऐसी सावधानी बताने वाला हूं जो यदि आपने सुन ली, समझ ली, तो आपके जीवन से सारी मुसीबत का सर्वनाश हो जाएगा और आप भी कहोगे कि गुरुजी आपने तो हमारा जीवन बदल दिया, आपने तो हमारी जिंदगी बना दी। और सच्चाई सुनने के बाद दोस्तों आप अपने आंसुओं को रोक नहीं सकोगे। बस आप सभी से हाथ जोड़कर मेरा निवेदन है कि आप आज की इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। बहुत ही खुशनसीब होगा वह व्यक्ति जो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, उसके भाग्य ही बदल जाएंगे। सर्वप्रथम वीडियो की शुरुआत करने से पहले जितने भी खाटू वाले बाबा श्याम के सच्चे भक्त हैं वह अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दे। साथ ही जो भी बहुत कमेंट बॉक्स में तीन बार जय श्री श्याम लिख देगा, अगले 24 घंटे में उसे बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी। दोस्तों अगले 24 घंटे का समय आपके जीवन में बहुत से बड़े बड़े परिवर्तन लेकर आने वाला है। यूं समझ लीजिए दोस्त है तो कि अब आपके दुखों का चारों ओर से सर्वनाश होगा आने वाला। यह समय आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां लेकर आएगा। दोस्तों हम जानते हैं अपने अपने जीवन में कई सारे संघर्ष का सामना किया है, आपने कई सारी मुसीबत से खुद को संभाला है, लेकिन इस दुनिया ने आपकी वह कदर नहीं करी जिसके आप हमारे। लेकिन बेटा बस अब और तुम्हें रोने धोने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब तुम्हारे जीवन में जितने भी दुख थे उन सभी दुखों का अंत होने वाला है। सेस मैं आ गया है। परमात्मा ने तीन बहुत बड़े संकेत दे दिए हैं और अब जो आने वाले अगले 24 घंटे रहेंगे वह तू तुम्हारे जीवन में चारों ओर से खुशियां ही खुशियां लेकर आएंगे। तुम्हारा जो दुश्मन है दोस्तों, वह चाहे कितना ही जोर लगा ले, वह चाहे कितनी ही कोशिश है क्यों ना कर ले, लेकिन वह अब तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, क्योंकि आप तुम्हारे ऊपर परमात्मा का विशेष आशीर्वाद बनाने वाला है। महादेव की कृपा तुम्हारे ऊपर ऐसी बनेगी कि तुम्हारी राह में आने वाले सारे संकट टल जाएंगे। तुम बस जो मैं तीन बड़ी सावधानी आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं उसका सही से पालन कर लेना। देखिए दोस्तों, वीडियो तो हर कोई देख लेता है, लेकिन सावधानियां को ध्यान से सुना, सावधानियां को ध्यान से समझना बहुत ज्यादा आवश्यक होता है, क्योंकि हम आपको जो भी सावधानी बताते हैं वह आपके गोवा रह गोचर एवं आपके पंचांग पर आधारित होती है। हमारे द्वारा कही गई बताई गई एक एक बात सटीक होती है और आपके जीवन से जुड़ी होगी, इसलिए आप भी सारी बातों को बहुत ध्यान से सुनिएगा और बहुत ध्यान समझेगा। आगे आइडियो में जो जो बात आपको हम बताएंगे वह आपके जीवन को बदल सकती है। दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए वरदान है। देखिए, हमने आपसे कई बार कहा है कि आपके आसपास ही आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। आपने कई लोगों को पहचान है, कई बार आप मरते मरते बचे हैं, कई बार आपके दुश्मनों ने आपकी जान तक लेने की कोशिश करी है, लेकिन जो लोग हमारी सावधानियां अपना लेते हैं दुश्मन उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाए, लेकिन जो लोग हमारी सावधानियां नहीं अपनाते हैं वह दुश्मन के जाल में बहुत बुरी तरीके से फंस जाते हैं और फिर जिंदगी भर रोते रहते हैं। इसीलिए दोस्तों, सारी बात ध्यान से सुना मैं आप सभी को दो आरा बता रहा हूं। आने वाला 24 घंटे का समय दुखों से लड़ने में तुम्हें काफी ज्यादा शक्ति देने वाला है। इन 24 घंटे में तुम्हें कई सारी बड़ी बड़ी मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन बेटा तुम्हें चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। देखिए, मनुष्य के जीवन में सुख और दुख दोनों ही आते जाते रहते हैं ना। यदि तुम्हें आरे जीवन में दुख है, संकट है तो चिंता मत करो, सुख भी आएगा, अच्छा समय भी आएगा। ऐसा समय भी आएगा जब तुम इस दुनिया पर राज करोगे और तुम्हारे ऊपर उंगली उठाने वाला कोई नहीं होगा। ये दुनिया या चाहे तुम्हें कितने ही ताने दे दे, ये दुनिया चाहे तुम्हें कितने ही गिरने की कोशिश कर ले, लेकिन जब तुम्हारा वक्त आएगा तो चारों ओर तुम्हारी ऊंचाइयों का परचम लहराएगा और तुम चारों ओर से ब बड़ी बड़ी प्राप्त करो और कोई तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। ई देखिए, आने वाले अगले 24 घंटों में कोशिश आपको यह कि अपने निर्णय आप खुद ले, अपने कम आप खुद करें। कई बार कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने कामों के लिए किसी और पर आश्रित रहते हैं और वाकई में यही चीज उनका नाम नहीं बने देती है, उनका कम नहीं बने देती है। जब उनका कम कोई और करता है तो नाम उसे व्यक्ति का होता है, जब उनका कम कोई और करता है तो भी नाम उसे व्यक्ति का होता है। इसीलिए कोशिश यही करनी है कि खुद आप अनुभव प्राप्त करें, खुद अपने कम करें, खुद अपने आप से निर्णय ले, क्योंकि लोगों को अपने गुप्त बात, अपने गुप्त राज इसी तरह बताते रहेंगे। अपनी योजनाओं के बड़े में, अपने कम, अपने अगले मूव के बड़े में इसी तरह बताते रहेंगे तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। पारिवारिक तथा सामाजिक गतिविधियों में बाढ़ चढ़कर हिस्सा लेना आपके लिए प्रतिष्ठादायक रहेगा, यानी कि लोगों की नजरों में आ पाएंगे और जब नजरों में आएंगे तो धीरे धीरे कम बनते चले जाएंगे। विदेश जान के लिए प्रयासरत लोगों को कोई उम्मीद ना जाएगी, यानी कि एक या तो आपका वीजा कंफर्म हो सकता है या फिर वहां से आपको कोई समाचार प्राप्त हो सकता है, संभावना है।
सप्ताह इनकर दोनों के अंदर खर्चों के स्थिति पर थोड़ा सा तनाव आपके जीवन में आ सकता है, क्योंकि जब हाथ में पैसा है तो बड़ा खुश इंसान राहत है, लेकिन वह पैसा जब धीरे धीरे हाथों से छटकता है, तब इंसान का जो स्माइल थी, जो मुस्कान थी, वह भी धीरे धीरे सेट करने लगती है। तो कोशिश ये करनी है पहले तो कि खर्च बहुत सीमित हो, और अगर आय के स्रोत कम है और खर्च ज्यादा है तो परिस्थितियों और बिगड़ जाएगी। आप अगर आय के स्रोत बढ़ाने पर कोशिश कर रहे हैं और खर्च हो रहे हैं आपके, तो मेंटेनेंस रहेगा, मतलब संतुलन वाले स्थिति रहेगी, लेकिन आय के स्रोत भी बहुत अच्छे और आपके खर्च मिनिमम है तो बहुत अच्छी संभावना है कि आप एक बहुत अच्छे बचत के साथ एक अच्छा जीवन जी सकते हैं। बेहतर यही होगा। दोस्तों, क्या स्थिति के सामने झुकना सीखे। बहुत सारे लोगों में अकड़ होती है और ये अकड़ कोई कम नहीं आई, क्योंकि घास इतनी विनम्रता से झुक जाती है कि तूफान उसका बाल भी बांका नहीं कर पाता, और बड़े बड़े जो अकड़ कर पेड़ खड़े रहते हैं वो खाद जाते हैं। तो जिंदगी के तूफान में हम भी अगर विनम्र रहेंगे तो कोई हमें परेशान नहीं कर पाएगा, कोई हमारा दुश्मन नहीं बन पाएगा। ये बात आप ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ आपके विचार शैली भी काफी सकारात्मक रहने वाली है। अगर घर के रखरखाव अथवा बदलाव संबंधित कोई भी योजना है तो उससे संबंधित कार्यवाही करने का समय बड़ा उचित है। विद्यार्थियों को किसी प्रतियोगी परीक्षा संबंधित उचित परिणाम प्राप्त हो सकता है। अगर कोई गवर्नमेंट संबंधित अथवा वोट संबंधित गतिविधि चल रही है तो बहुत ही सावधानी बरतने की जरूर है। जिद में आकर कुछ गलत निर्णय आप ले सकते हैं, सावधान रहिएगा। बहुत जल्दी बाजी नहीं करनी है। नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों से आपको दूरी बनाकर रखती है और किसी निकट संबंधी के वैवाहिक जीवन में चल रही समस्याओं की वजह से आपको मानसिक कष्ट झेलना पड़ सकता है। थोड़ा सा वहां पर सावधान रहिएगा। कारोबार के सिलसिले में बहुत अधिक भाग दौड़ की स्थिति निर्मित हो रही है। इसके परिणाम आपको सकारात्मक मिलेंगे, क्योंकि मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती। मेहनत से आपका कम जरूर बनेगा। सावधान रहिए, सोच समझकर कम करिए। व्यवसाय गतिविधियों में निवेश न करें, अभी समय सही नहीं है, नुकसानदायक स्थिति बन रही है। हमारा कार्य करना, नौकरी में आपके ऊपर महत्वपूर्ण जिम्मेदारी ए शक्ति है, लेकिन उसे जिम्मेदारी को अगर निभा दिया तो बड़े अधिकारियों की शाबाशी के पत्र बन जाएंगे। बहुत बढ़िया बात है। आप बखूबी उन केमोन को करेंगे जो आपके लिए सही है। साथ ही साथ दोस्तों, रिश्तों में आपके बहुत मधुरता आने वाली है। किसी राजनीतिक व्यक्ति की मदद से पिछले कुछ समय से चली ए रही परेशानी और चिंता का पूरी तरह से समाधान आपको मिलने वाला है। रुपयों पैसों का लेन देन जब आप कर रहे हैं तो वाद विवाद, लड़ाई झगड़ा होने की आशंका बनेगी, क्योंकि हो सकता है वो व्यक्ति आपसे कुछ और अच्छी बात कर दे, तो वहां थोड़ा सा सावधान रहिएगा।
आगे वीडियो में हम आपको सावधानियां बताने जा रहे हैं और अंत में दो उपाय आपको मिलेंगे, तो थोड़ा सा समय निकालकर वीडियो को आप अंत तक अवश्य देखें। अपने प्रतिद्वंदियों से भी सावधान रहने की जरूर है, इतना ध्यान रखिएगा। सेहत के प्रति विशेष आपको ध्यान रखना होगा। लंबे समय के बाद किसी अपने से, किसी प्रियजन से आपकी मुलाकात होगी और पुरानी आदत ताज हो जाएगी। लेकिन गुप्त बात हम आपको बता रहे हैं, कोई भी कम शुरू करने वाले हैं, कोई योजना बनाने वाले हैं, रणनीति तैयार करने वाले, तो उसके बड़े में किसी को कानों कान खबर नहीं हनी चाहिए, वरना वह व्यक्ति उसे वायरल कर सकता है या आपकी मेहनत का सर क्रेडिट खुद ले सकता है। किसी पर भी भरोसा मत करेगा। इस कलयुग के दूर में कोई भी भरोसे लायक नहीं है। अगर प्रॉपर्टी का कोई विवाद चल रहा है तो उसे सुलझाने की कोशिश करिए, वरना बेवजह झमेले में आप फैंस सकते हैं। किसी भी अनुच्छेद कार्य में रुचि आप नहीं लेने, क्योंकि आपके सर पर इल्जाम भी गा सकता है। ऐसे स्थितियां बन रही हैं। कई बार दोस्तों हमें लगता है कि गलत कम करके बहुत जल्दी पैसा कमाया जा सकता है, तो हम अट्रैक्ट हो जाते, आकर्षित हो जाते हैं, लेकिन बाद में पैसा हमें फलता नहीं, केमोन में चला जाता है। मेहनत की रोटी खाई वह आपके खुद पर लगेगी और आप कहो पैसा कभी इधर उधर व्यर्थ के केमोन भी नहीं जाएगा। कुछ भारी व्यक्ति होंगे आस पड़ोस के, उन्हें अपने व्यक्तिगत मामलों में दखल अंदाजी आपको नहीं करने देनी है, इतना आप ध्यान रखिएगा। साथ दोस्तों, प्रतिष्ठित लोगों से मुलाकात लाभदायक और सम्मानजनक रहेगी। प्रतियोगिता की तैयारी में जूते युवाओं को मनचाही सफलता मिलने की उम्मीदें हैं। घर के रखरखाव अथवा सौंदर्यकरण में खर्चा हो सकता है। अपने बजट का ध्यान रखें और नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों के साथ संबंध रखना। दोस्तों आपको बता दें, आने वाले अगले 24 घंटे आपके जीवन में उतार को लेकर आने वाले हैं। यानी कि मित्रों जी, न केमोन को करने का प्रयास आप कई सालों से करते आ रहे थे, इन 24 घंटा में आपके बेकार बड़ी आसानी से पूरे हो जाए आएंगे। आपके हुए भी रुक हुए कम बड़ी आसानी से संपन्न होंगे, जिससे कि आपको बहुत प्रसन्नता मिलेगी। लेकिन जिन केमो न को लेकर आप बिल्कुल सर थे, आपको पूरा भरोसा था कि यह कम तुम एक कर ही दूंगा, यह कम तुम मुझे हो ही जाएगा। उ न गांव में रुकावटें आशक्ति है। व्यापार संबंधित अपनी योजनाओं में बदलाव करने के लिए समय काफी अच्छा रहेगा। यदि आप अपने कारोबार को आगे बढ़ाना चाहते हैं, नई ऊंचाइयों पर ले जाना चाहते हैं, तो यह समय बदलाव करने के लिए बहुत ही शानदार समय रहने वाला है। लेकिन दोस्तों, यदि बहुत कोशिशें गाने के बावजूद भी आप बहुत परेशान हैं तो इसके दोस्त तो तीन वजह हो शक्ति है। पहले, आप अनजान लोगों पर बड़ी आसानी से विश्वास कर लेते हैं। दूसरा, आप अपनी बटन को गा उप्त नहीं रखते हैं, या फिर दोस्तों तीसरी वजह हो शक्ति है कि आप समय का पाबंद करना नहीं जानते। जो व्यक्ति दोस्त ओ समय का सम्मान नहीं करता, समय की इज्जत नहीं करता, समय कभी भी उसकी इज्जत नहीं करेगा। आज हमारी एक बात मान लीजिए गा, आपके जीवन में भी ऐसा बदलाव आएगा, ऐसा परिवर्तन आएगा कि आपने कभी सपना में भी नहीं सोचा होगा। आपको दोस्तों क्या करना है, अपने जीवन में छह महीने तक एक गांठ बंद लीजिए, सोच लीजिए, विचार कर लीजिए, लिख कर रख लीजिए कि मैं छह महीने रात को जल्दी सोऊंगा, यानी कि 10 से 11 बजे तक आपको सो जाना है। सुबह सूर्य उदय से पहले उठेगा, यानी कि सुबह पांच से छह के बीच में सूर्योदय होता है, तो आपको करीब करीब पांच हर बजे उठ जाना है छह महीने तक। दोस्तों यदि आप बस रात को जल्दी सूझ और केवल सुबह जल्दी उठोगे, थोड़ा युवा करोगे, एक्सरसाइज करोगे, तो आपके अंदर एक अलग सी ताजगी आएगी, आपके सोने और समझना की क्षमता बदल जाएगी। और फिर दोस्तों आप देखना आपकी जिंदगी में ऐसे ऐसे बदलो, ऐसे ऐसे परिवर्तन होने लगेंगे कि आपने कभी सपना में भी कल्पना नहीं की होगी। यह बात दोस्तों बहुत खास है, ये बात बहुत चमत्कारी है। यदि आप इसे कल कर देखोगे तो आपको बहुत अच्छे परिणाम मिलने लगेंगे। साथ ही दोस्तों नौकरी पेश जातकों बता दे आने वाला समय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और आप जानते हैं जब समय अच्छा होता है तो लोग आपका भरपूर साथ देते हैं, लोग आपके साथ खड़े रहते हैं, आपकी तारीफ करते हैं, आपकी तारीफों के फूल बंद देंगे, फिर चाहे अपने हो या पराई हो। लेकिन दोस्तों जब आपका समय बड़ा आता है तो वही लोग दोस्तों आपसे दूर जान लगता है, पर आया से पहले तो अपने ही हाथों से फिसल जाते हैं। तो समय का खेल बहुत निराला है, समय का खेल बहुत खास है। इन 24 घंटा में दोस्तों आपको अपना सम्मान बनाए रखना होगा, आपको अपनी इज्जत बनाए रखती होगी, तभी दोस्तों आपका लगातार सम्मान होता रहेगा। इन 24 घंटा में दोस्तों स्वास्थ्य के मामले में आपको काफी सतर्क रहना होगा। देखिए अभी ना यू का मौसम है, गर्मी काफी तेज पड़ रही है। ऐसे में दोस्तों यदि आप धूप में कहानी बाहर जा रही हैं तो अपने स्वास्थ्य का अच्छे से ध्यान रखें। थोड़ा जूस पिए, मुंह पर एक गम कपड़े बंद लीजिए जिससे आप दूध से बच सके। ऐसे में दोस्तों यदि आप स्वस्थ का ध्यान नहीं रखोगे तो आपको बुखार या एल लगे की समस्या हो शक्ति है जिससे आपको कुछ समय तक परेशान होना पड़ेगा। वहीं दोस्तों विद्यार्थियों बता दें आपको दोस्तों आने वाले इन 24 घंटा में जहां से ज्ञान मिले वहां सस एक ज्ञान बताना है हमारा। यह 8 से 10 मिनट का वीडियो आपके लिए ज्ञान से भरपूर होता है, तो रोज आप हमारा वीडियो देख ये इसके साथ अपने गुरुजनों का आशीर्वाद दीजिए, अपनी मां से कुछ ज्ञान इकट्ठा करिए। इससे दोस्तों आपके जीवन में कभी भी ज्ञान की कमी नहीं होगी और आप सदैव ज्ञानी बने रहोगे और कभी किसी के सामने भी आपको जीवन में शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा। एक बहुत बड़ी व्यक्ति ने कहा है, दोस्तों, अगर तुम्हारी किसी से शत्रुता नहीं है तो तुम्हारे कम में बहुत भारी कमी है। यानी दोस्तों, यदि आपकी कोई दुश्मन नहीं है तो आपके कम में मेहनत की कोई बहुत भारी कमी है। आप अपना कम में दिल नहीं लगा रहे हैं, मेहनत नहीं लगा रहे, और यदि आपके शत्रु हैं, आपके कम से जलने वाले कई सारे लोग हैं, तो स मत जाइए। आप अपने कम में बहुत मेहनत कर रहे हैं और आप बहुत सही तरक्की के मार्ग पर चल रहे हो, यानी कि आपके तरक्की को देखकर, आपकी सफलता को देखकर, आपके परिणाम को देखकर अपने आप ही आपके शत्रु जन्म लेने लगेंगे, अपने आप ही आपके शत्रु पैदा होंगे। इन लोगों, आपको डरना नहीं है, घबराना नहीं है, आप बस अपनी मेहनत पर ध्यान दीजिए, आपका सपना कर्मों पर ध्यान दीजिए। आज नहीं तो कल आपका भी समय आएगा, आज नहीं तो कल आपको भी मां चाहिए सफलता मनचाही परिणाम अवश्य मिले। नग्गे तो किसी को देखकर दोस्तों आपको पीछे नहीं हटाना है। शादी पारिवारिक जीवन आपका शानदार रहेगा, घर परिवार वालों के साथ समय बिताने का बहुत ही अच्छा अवसर आपको मिलेगा। यदि बहुत समय से आप परिवार वालों के साथ कहानी बाहर घूमने जान की कोई योजना बना रहे थे, कहानी ट्रिप पर जान की कोई प्लानिंग कर रहे थे, तो यह दिन, यह समय आपके लिए शानदार है। परिवार वालों के साथ आप कहानी बाहर घूमने जान की कोई योजना बना सकते हैं। किसी धार्मिक स्थल पर यदि आप घूमने जाएंगे तो आपको बहुत अच्छी महन की शांति मिलेगी। आपकी साड़ी दुविधाएं।